अब जो टॉपिक हम पढ़ने जा रहे हैं, वह है कोलाइड क्या है और ये कहां पाये जाते हैं तो हम कहेंगे हमारी शरीड के अंदर और हमारी चारो ओर हर जगा हमें कोलाइड मिलते हैं उदारन के लिए आप ठंड के दिनों में ये कोहरा देखते हैं ये कोलाइड का ही एक रूप है इसी तरह से ये फैक्टरों में निकलने वाले धुएं ये धुआ भी कोलाइड ही है इसी तरह से यदि हम अपने शरीर की बात करें तो हमारी शरीर के अंदर पाए जाने वाले जो कोशिकी तरल होते हैं साइटो प्लाज्म या फिर रक्त ये भी कोलाइड ही हैं इसी तरह से आप देखें ये है आईस क्रीम और ये है क्रीम ये तो आप यूज करते ही हैं ये भी कोलाइड ही हैं इतना ही नहीं आप घरों में उ कर थे और उसक्राइव खासित का सब्सक्राहिए प्रकार है। आपने घरों में जो दवाईंग करते हैं और सिरप के भोए होती है वह भी कोलाइड ही होते हैं, इतना यह नहीं जो आप अपने घरों में पैरों की सफाई के लिए से प्यूमिक स्टोन यूज करते हैं या फिर फूंग उप्योग करते हैं यह एक प्रकार के कॉलाइड ही है तो आप देखिए यह को लाइड हमारी चारों तरब बिखरे हुए हैं ये कुलाइट विलियन से किस तरह से भेनन है आईए इसे हम एक उदाहरन के द्वारा समझते हैं अब देखी यहाँ पर हमारी पास भेनने भेनने प्रकार के मिश्रण हैं पहला जो आपको दिखाई दे रहा है वो पानी में नमक का मिश्रण है लेकिन क्या आप देखकर बता सकते हैं कि इसमें नमक मिला हुआ है नहीं क्योंकि इसमें आपको नमक केकन दिखाई नहीं दे र इसमें नमक के कंड इतने छोटे हैं कि यह इसमें आपको बाहर से दिखाई नहीं दे रहे हैं और इस तरह यहाँ पर आपको केवल एक ही प्राविस्था दिखाई दे रही है दूसरी ओर यदि हम इस मिश्रण की बात करें तो यहाँ पर पानी में हमने रेट डाला हुआ है औ यहाँ पर आपको रेट के जो कंड हैं वो बाहर से दिखाई दे रहे हैं और क्योंकि यह रेट के कंड इतने अधिक बड़े हैं कि आप इन्हें इस पस्ट देख सकते हैं यहाँ पर आपको दोनों प्राविस्थाएं इस पस्ट दिखाई दे रही हैं अब इन दोनों प्रा काफी बड़े हैं जो इस पस्ट दिखाई दे रहे हैं और यह एक इस पस्ट विस्समांगी मिश्रण है इन दोनों के बीच हमारे पास और भी भी भीन भीन प्रकार के मिश्रण होते हैं जिन में की कणों के साइज इस शुद्ध विल्यन के कणों और यहां पर जैसे हम स्टार्च को जब हमने पानी में घोल कर इसे गरम किया तो इस प्रकार का हमें एक मिश्रण प्राप्थ हुआ इसी तरह से जो दूध है यह भी एक प्रकार का यदि मैं इसे पानी में डाल दूँ तो आप देखेंगे कि यह पानी में पूरी तरह से फैल गया है अब इस प्रकार के ये जो मिश्रण हैं इन्हें हम कहते हैं कोलाइट तो इस तरह से आप समझ गए हैं कि जो कोलाइट अवस्था होती है उसमें कणों का आकार शुद्ध विलियन के कणों के आकार तथा सस्पेंशन के कणों या निलंबन के कणों के आकार कर मद्ध में होता ह इस तरह हमने देखा कि जो कोलाइट हैं वो एक प्रकार के विश्मांगी तंत्र हैं और ये दो भागों से मिलकर बने होते हैं इसमें एक भाग होता है जो छोटे चोटे कणों से मिलकर बना होता है वह है परिक्षिप्ट प्रावस्था और ये दूसरी पदार्थ में फैला हुआ होता है जिसे हम कहते हैं परिक्षेपन माध्यम यानि कि कोलाइट तंत्र का निर्मान दो चीज़ों से मिलकर होता है एक है परिक्षिप्त प्रावस्था और दूसरा है परिक्षेपन माध्यम यहाँ पर हम देखेंगे कि जो विलियन तथा कोलाइट के में जो मुख्य अंतर होता है वह इनके कणों के आमाप का ही अंतर है यहाँ पर हम देखें कि जो कोलाइट के कणों का आकार होता है वह एक नैनो मीटर से 1000 नैनो मीटर के मध्य होता है यदि कणों का आकार इससे छोटा है तो उनसे बना हुआ मिश्रन विलियन कहलाएगा और यदि कणों का आकार 1000 नैनो मीटर से अधिक है तो उससे बना हुआ ज एक और चीज़ देख सकते हैं कि जो विलियन के अव्याव होते हैं वो या तो फिर आयन हो सकते हैं या छोटे-छोटे अनू हो सकते हैं लेकिन जो कोलाइट के अव्याव होते हैं वो एक ब्रहद अनू भी हो सकता है जैसे कि प्रोटीन का अनू या एंजायम का अनू या फिर ये कई परमानुओं या फिर कई आइनों या कई अनुओं का एक संकलन भी हो सकता है जो कि मिलकर एक कोलाइड रेंज के आकार का गठन करते हैं और इस तरह से हम देखते हैं कि विलियन और कोलाइड तथा सस्पेंशन इन तीनों में मुख्य अंतर इनके कणों के अमाब कणों की साइज का ही होता है ये कणों का कोलाइड के कणों का आकार कैसा होता है कोलाइड के कणों का आकार गोल भी हो सकता है या भिन भिन आकरती का भी हो सकता है लेकिन इसके जो आकार है उसका जो अधिक्तम व्यास है वह कोलाइड के आकार के रेंज यानिकी एक नैनोमीटर से 1000 नैनोमीटर के मध्धे ही आना चाहिए उससे बना हुआ मिश्रन कोलाइट तंत्र का निर्मान करता है अब हम जानते हैं कि यहाँ पर प्रश्ण उठता है कि हम कोलाइट का अध्यन क्यों करें कोलाइट की क्या उप्योगिता है तो इसका मुखे कारण है इनका छोटा आकार कोलाइट की कणों का आकार या इनके जो कणों की माप होती है वह कोलाइट कणों का प्रती ग्राम जो प्रिस्ट छेत्रफल होता है वह बहुत अधिक होता है और प्रिष्ट हम जानते हैं कि जो रासाइनिक अभीक्रिया की दर होती है वो प्रिष्ट छेत्रफल के समानुपाती होती है जितना ज़्यादा प्रिष्ट छेत्रफल होता है उतनी ज़्यादा रासाइनिक अभीक्रिया की दर होती है तो इसलिए जो कोलाइट कणनों का उप्योग यहाँ पर बहुत ज़्यादा है तो धारन के लिए हम देखें कि यदी हमारे पास एक कोलाइट कन है जिसका छेत्रफल या क्यूब की आकार का है जो की एक संटीमीटर लंबाई एक संटीमीटर चड़ाई और एक संटीमीटर उचाई का है इससे बना हुआ यदि हम इसका पूरा छेत्रफल निकाले तो यह कितना होगा यह होगा छे संटीमीटर का स्क्व क्यूब में तोड़ दें बहुत सारे क्यूब बना दें तो उनसे मिलकर जो संपून इनका प्रिस्ट छेत्रफल तयार होगा वो हो जाएगा कि कोलाइट कणों के आकार की वज़े से इनके प्रिस्ट छेत्रफल में व्रद्धी हो जाती है और इसका हमारे विभिन रायसायनिक प्रक्रमों में बहुत अधिक उप्योग होता है तो अब प्रश्ण यह उठता है कि इसे और छोटा करके हम विलियन क्यों नहीं बना लेते ह कुलाइट के रूप में इनका द्धियन क्यों करते हैं वह इसलिए क्योंकि हम इनके कणों के आकार को और भी छोटा करते क्योंकि हमने पढ़ा है अधिशोषण में जो सर्फेस होती है उसमें कम से कम इतनी जगह तो होनी चाहिए कि उसमें विभिन अभिकारक आकर वहां पर अधिशोषित हो सकें तथा आपसी अभिक्रिया के दवरान उत्पात का निर्मान कर सकें इसलिए हमें कोलाइड रेंज के अव्यवों की आवश्रक्ता होती है और इसलिए कोलाइड का हमारे लिए बहुत अधिक महत्व है इसलिए आपने देखा होगा कि जो भी हम दवाईओं के रूप में सिरप जो पीते हैं वह बहुत एकदम पतले नहीं होती वह कोलाइड के रूप में होते हैं थोड़े थीक मोटे होते हैं यही वज़य है क्योंकि इनका प्रिस्ट छेत्रफल अधिक होगा तो जब हमारे ये शरीर के अंदर जाएंगे तो वहां पर किटानों या अन्य जो पदार्थों से ज्यादा इंटराक्शन कर पाएंगे और ज्यादा अधिक प्रभावी होंगे जिसकी है आईए अब हम जानते हैं कोलाइडों का वर्गी करण कोलाइड कितने प्रकार के होते हैं तो हम यहाँ पर देखें कोलाइडों को कई प्रकार से वर्गी कृत किया गया है सबसे पहला जो वर्गी करण है वह है कोलाइड की परिक्षिप्त प्रावस्था तथा परिक्षे परिक्षेपन माध्यम, इनका भौतिक आवस्था किस प्रकार से है, अब आप जानते हैं, यहां पर जो परिक्षिप्ति प्रवस्था है, वो भी ठोस, द्रव या गैस हो सकती है, इसी तरह से जो परिक्षेपन माध्यम है, वो भी ठोस, द्रव और गैस हो सकता है, इस तरह से हम एक कुल प्रकार, आठ प्रकार के कोलाइट सिस्टम प्राप्त होते हैं यहाँ पर हम जो गैस और गैस का जो मिश्रण होगा उसे हम कोलाइट रेंज या कोलाइट तंत्र के रूप में नहीं मानते क्योंकि हम जानते हैं जो दो भिन गैसे होती है वो आपस में मिलकर एक समांगी मिश्रण का निर्मान करती हैं जबकि कोलाइट तंत्र एक विसमांगी तंत्र होता है तो हमारे पास ये 8 प्रकार के कोलाइट तंत्र हमें प्राप्त होते हैं आये इनको देखते हैं यह कौन-कौन से हैं यहां पर हम परक्षिप्त प्रावस्था फिर परक्षेपन माध्यम तथा कोलाइड के प्रकार इसे मिलका किस प्रकार का कोलाइड बनेगा तथा उसके कुछ उदाहरनों को देखेंगे यहां पर एक चीज हम और देखेंगे कि जो तो सबसे पहले हम देखते हैं यदि परिक्षेपन प्रावस्था यहां पर परिक्षेपन माध्यम फोस है तथा परिक्षित्य प्रावस्था फोस है दोनों फोस है तो इस प्रकार से जो कोलाइट का प्रकार बनेगा उसे हम फोस सौल कहते हैं सौल का मतलब है यहां पर मिश् तो ुद् pen का उप्योग करते हैं यह प्रकार के कोलाइट के अंतरगत आते हैं जो रंगीन कांच होते हैं उनहें जो कांच बनता है इसने कुछ धातवें जैसे आपने देखा होगा कॉपर है कोबालट यह धातवें यह मिलायी ताकि उनमें भिन भिन प्रकार के रंग उत्पन हो सकें तो इस प्रकार ये ठोस का ठोस में बना हुआ को लाइट का उदाहरण है इसी प्रकार हम देखें जब परक्षेपन माध्यम द्रौ है और इसमें ठोस परक्षिप्त प्रावस्था के रूप में मौजूद है तो इस प उदाहरण में आप ले सकते हैं जैसे की पेंट या फिर इसमें जो हमारे शरीर में उपसी जो कोश की तरल होते हैं साइटो प्लाजम हुआ रक्त हुआ ये इसके अंतरगत आते हैं तीसरी प्रकार का जो कोलाइड है वह होता है यदि परिक्षेपन माध्यम गैस है और उसमें परिक्षिप्त प्रावस्था फोस है तो इस प्रकार का जो सॉल तैयार होता है उसे हम एरो सॉल कहते हैं और इसका उदाहरण हम ले सकते हैं धुआ और या फिर धूल वायू होती है उसमें धूल के कण या कोले के कण परिक्षिप्त प्रावस्था के रूप में फ्याले परक्षेपन माध्यम ठोस है तथा इसमें परक्षिप्त प्रावस्था द्रौ होती है अब इस प्रकार का जो कोलाइट बनता है उसे हम जेल कहते हैं और इसका उदाहराण हम ले सकते हैं पनीर या फिर विभिने प्रकार की जो जैली होती है इनमें ठोस पदार्त में द्रौ जो है वह परक्षिप्त प्रावस्था के रूप में मौजूद होता है इसके बाद अगला जो कुलाइट तंत्र है वह है परक्षेपन माध्यम जब द्रौ होता है और परक्षिप्त प्रावस्था भी द्रौ होती है यानि कि द्रौ का द्रौ में मिश्रण इस प्रकार का जो क मलसन या पायस कहते हैं और यह भी सबसे ज्यादा प्रचलित कुलाइट तंत्रों में आता है इसके बहुत सारे उतारण है जैसे की दूद है मक्खन है या फिर क्रीम है ये इसके अंतरगत आते हैं अगले प्रकार का जो कुलाइट सिस्टम है वह है जिसमें की पर छेपन माध माध्यम गैस होती है जबकि प्रकर्षिप्त्य प्रावस्था द्रों होती है और इस प्रकार का जो कुलाइट तंत्र बनता है उसे हम कहते हैं क्योंकि यह पर जो परक्षेपन माध्यम है वह है गैस हमने पहली एक कहा कि जो परिक्षेपन माध्यम होता है उसी के आधार पर हमारे कोलाइट का प्रकार बनता है इसका उधारन हमने जैसे लिया अभी धुआ या फिर धुन्द या फॉग तथा कोहरा इसका उधारन होता है यहाँ पर हम देखेंगे कि हवा में कोहरा क्या होता है जिसमें कि हवा मे पानी की छोटी छोटी बूंदे यानि की गैस में द्रो के कण परिक्षित प्रावस्था के रूप में मौजूद होते हैं तो धुंद या कोहरा इसका उदारण है इसके अलावा जो बादल है वहां पर भी हम देखते हैं यह इसका उदारण हो सकता है या फिर जो हम रूम लेट कह पडार्थ होता है वह वाइयू में फैल जाता है तो यह भी उसी प्रकार के एरो सॉल प्रव का उदारण है जिसमें की गैस में द्रो केकण फैले हुए होते हैं इध्र कि जो कॉलाईट तंत्र है वह है जिसमें कि परिक्षेपनमाध्यम यहां पर फोस होगा तथा परिक्षिप्त प्रैवस्था गेस होगी, यहाँ पर इस प्रकार का उधारण हम देखेंगे, क्योंकि यहाँ पर परिक्षेपन माध्यम ठोस है, तो यह जो प्रकार कोलाइट का बनेगा वो ठोस सॉल होगा, और इसका उधारण होता है आपका प्यूमिक स्टोन या फि उसमें वायू भरी हुई होती है तो इस प्रकार हम देख रहे हैं कि जो परक्षेपण माध्यम है वह तो ठोस के रूप में हैं लेकिन उसके अंदर गैस परक्षप्त प्रावस्था के रूप में फैली हुई है तो इसे हम कहेंगे को लाइट जो इस प्रकार का होगा इसे हम क अब यहीं दहरण आप देख सकते हैं जो साबुन का ज्ञाग बनाते हैं उसमें आप देखेंगे कि ड्रौ होता है पानी लेकिन उसमें हवा की बुलबले हवा अंदर भरी होई होती जिसमें हमको bubbles के रूप में ज्ञाग के रूप में दिखाई देता है तो इस प्रकार का जो कोलाइट तंत्र है उसे हम foam कहते हैं यह fan में साबुन के ज्ञाग में इस तरह हमको दिखाई देता है तो इस तरह जो परिक्षिप्त प्रावस्था और परिक्षिपण माध्यम इनके भौतिक अवस्था के आधार पर हम कुल आठ प्रकार के कोलाइट तंत्र प्राप्त करते हैं इसमें सबसे ज़्यादा जो प्रचलित तंत्र होते हैं वह होता है एक आपका सॉल या फिर जल और तीसरे प्रकार का इमल्सेन और हम इस जो अध्याय है हमारा उसमें हम ज्यादातर सॉल तथा इमल्शन के विशाय में या उसके गुणों के विशाय में अधिक अध्यान करेंगे.